जय हिंद। BSF HCM और एएसआई स्टेनो के पीएसटी और पीटी के बारे में एक अच्छी खुशखबरी है। आप लोग के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, लेटेस्ट अपडेट है। यह इंफॉर्मेशन जो मेल और फीमेल अभ्यर्थी हैं, जो BSF HCM और एएसआई स्टेनो के लिए अप्लाई किए हैं, उनके पीएसटी डेट के बारे में है। आपको पीटी पीएसटी की डेट बताएँगे और ये भी बताएँगे कि जिनका वेट अधिक है, जो ओवर वेट हैं, क्या उन्हें पीएसटी में अनफिट किया जाएगा। हम इस वीडियो में जानकारी आपको देने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल पे विजिट कर रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर इंफॉर्मेटिव लगेगा तो अपने दोस्तों को, साथियों को WhatsApp, Facebook, Insta group, Telegram group आप शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो अब हम सबसे पहले आपको बताते हैं BSF HCM और एएसआई स्टेनो के पीएसटी डेट के बारे में, पीईटी डेट के बारे में। मेल और फीमेल दोनों की जो पीएसटी और पीटी होगी जो शुरू होने वाली है, और ये परफेक्ट डेट आपके लिए होगी। जो पीईटी पीएसटी डेट है 20 नवंबर से पहले पहले शुरू हो जाएगा। अब 20 नवंबर से पहले का मतलब है 15 से 20 नवंबर के बीच में आपकी पीएसटी शुरू हो सकती है। मैं आपको इसके पहले एक वीडियो में इंफॉर्मेशन दिया था कि 18-19 अक्टूबर से शुरू होगा। जो जानकारी मुझे प्राप्त हुई थी, मेरे सुनने में ही कुछ प्रॉब्लम हुआ था, बता भी रहा था, आप में से कई लोग कमेंट भी किए थे। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि 20 नवंबर से पहले पहले आपकी पीएसटी शुरू हो जाएगी। ये डेट आपके लिए कंफर्म हो सकती है। और ये आपको बताते हैं कि जो ओवरवेट होंगे पीएसटी टाइम, उन्हें भी कंसीडर किया जाएगा, आगे के प्रोसेस के लिए मौका दिया जाएगा। अगर वो अपना वेट फिर भी नहीं कम कर पाएंगे तो उन्हें मेडिकल में जाके अनफिट कर दिया जाएगा। री मेडिकल दे करके अगर री मेडिकल में भी आप फिट नहीं होते हैं तो अनफिट किया जाएगा, लेकिन आपको पीएसटी टाइम में कंसीडर कर लिया जाएगा। तो आपको नेक्स्ट प्रोसेस के लिए, क्योंकि इसमें पूरे इवेंट्स अभी बाकी हैं, पीईटी, पीएसटी और आपका एग्जामिनेशन और टाइपिंग टेस्ट, उसके बाद में मेडिकल एग्जामिनेशन। तो जो भी कमी होगी वेट में आपके, अब ओवर वेट या अंडर वेट, उसमें आपको जो है फाइनल मेडिकल में अनफिट किया जा सकता है, लेकिन आपको एक जगह मौका दिया जाएगा जो आपको पीएसटी में मिलेगा। तो पीएसटी में ओवरवेट वाले अनफिट नहीं होंगे और आप फाइनल मेडिकल में आप अनफिट हो सकते हैं। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।